हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो एक डिमांडिंग वीडियो। तो मेरे पास कमेंट आए तो उन्होंने मुझसे बोला था कि सर आप Tonsils के बारे में बताइए, Tonsils के ट्रीटमेंट के बारे में बताइए कि इसमें क्या टैबलेट्स और मेडिसिन यूज़ की जाती हैं जो हम Tonsils पेशेंट को दे सकते हैं। तो चलिए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो सबसे पहले हमें एक्चुअल में समझना होगा कि जो Tonsils होते क्या हैं। तो यहाँ पे जो Tonsils होते हैं ये हमारे बॉडी का एक पार्ट ही होते हैं जो कि हमारे माउथ से इजीली आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक इमेज लगा रखी है, तो यहाँ पे ये एरो दिख रहा है आपको, ये दोनों लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों साइड में जो आपके Tonsils होते हैं। तो यहाँ पे जो Tonsils हैं ये करते क्या है, जो हमारा जो एयरवे होता है उसके थ्रू कुछ ऐसे इन्फेक्शन बैक्टीरिया वायरस आ जाते हैं, तो उसको ये कंट्रोल करने में, उनकी ग्रोथ को रोकने में ये काफ़ी अच्छा काम करता है और ये हमारी बॉडी को एक डिफेंस के मैकेनिज्म का काम ही करता है। तो ये जो मैंने यहाँ पे लिख रहा है जो कि बिल्कुल सिंपल से वर्ड में, तो यहाँ पे जो हमारे जो प्रोटेक्ट करता है हमारे जम से, और ये जो Tonsils होता है जब इसमें इन्फेक्शन हो जाता है तो उस कंडीशन को हम Tonsillitis कहते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा सीवियर भी हो सकती है। लेकिन आपको इसका ट्रीटमेंट जो स्टार्टिंग स्टेज होती है उसमें आपको तुरंत ही करा लेना चाहिए, जिससे कि आपको आगे चलकर कोई भी और दिक्कत ना हो। Tonsillitis होती है जो कि सबसे ज़्यादा जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें देखी गई है। तो यहाँ पे जो दिख रहा है जो कि सिम्टम्स हैं जो कि छोटे बच्चों में ईजिली देखे जा सकते हैं। तो यहाँ पे जो सिम्टम है, अगर कोई भी छोटा बच्चा उसकी अगर जो जो स्टमक में पेन बता रहा है या उसको गैस जैसी दिक्कत है और उसको जो लेटरिन बार बार होती हैं, तो उस कंडीशन में ये जो Tonsillitis होने के चांसेस हो सकते हैं। नेक्स्ट हमारा वॉमिटिंग, उसको बार बार उल्टी होना। फिर हमारा स्टमक पेन, वो आपको बार बार पेट में दर्द बता रहा है। और नेक्स्ट हमारा ड्रूलिंग, अगर कोई भी बच्चा है उसके लार ज़्यादा आ रही है, उसकी लार ज़रूरत से ज़्यादा टपक रही है, तो उस कंडीशन में हो सकता है कि उसके Tonsils हों। तो यहाँ पे देखिए ये जो सिम्टम्स है उसी के बेसिस पर जो ट्रीटमेंट है पेशेंट को प्रोवाइड किया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ सिम्टम्स के बारे में, जो कि आपको नॉर्मली किस कोई भी पेशेंट है या उसको Tonsils हो रखे हैं तो उसमें ये उसको सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। तो जो सबसे पहले सिम्टम है जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉमन है वो हमारा थ्रोट पेन, आपके गले में काफ़ी ज़्यादा पेन होगा और आपको खाने पीने में भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी। नेक्स्ट हमारा फीवर, आपको बुखार भी आ सकता है लेकिन ज़्यादा नहीं आएगा, वो थोड़ा सा नॉर्मल आपको फील ही होगा। अगर आप थर्मामीटर से नापेंगे तो आपको कोई भी मेजर नहीं देगा। तो यहाँ पे देखिए फिर आपका जो नेक्स्ट है वो हमारा रेडनेस, आपके जो Tonsils होते हैं उन पर आपको रेडनेस ही हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा व्हाइट एंड येलो कोटिंग, जो आपके Tonsils होंगे तो वहाँ पे आपको कभी कभी व्हाइट लेयर दिखेगी तो कभी कभी येलो लेयर भी हो जाती है। तो ये भी जो Tonsils होते हैं उनके ऊपर ये लेयर आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट हमारा ईयर पेन, आपके कान में भी दर्द होगा क्योंकि जो हमारा ई एन टी ये पूरा सिस्टम होता है तो उसमें आपके कान में भी दर्द हो सकता है। नेक्स्ट हमारा स्वेलिंग, आपके जो Tonsils हैं उनमें स्वेलिंग आ जाएगी क्योंकि जो वहाँ की वेन्स होती हैं उनमें स्वेलिंग आ जाती है, जिसकी वजह से आपके काफ़ी ज़्यादा पेन होता है। नेक्स्ट हमारा बैड ब्रीथ, आपको सांस लेने में दिक्कत होगी और आप कोई भी चीज़ खाएंगे तो आपको दिक्कत ज़्यादा होगी, आपको पेन काफ़ी ज़्यादा फील होगा।
चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ कॉजेज़ के बारे में कि आखिरकार जो Tonsils हैं किस वजह से होते हैं। तो इसके जो मेन कॉज है तो यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं। तो जो अगर आपकी बॉडी में कोई भी बैक्टीरिया ग्रोथ कर जाता है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, अगर आपको बैक्टीरिया ग्रोथ कर जाता है तो वहाँ पे आपके Tonsils को वो कॉज कर सकता है, तो ये भी एक मेन रीज़न होता है। नेक्स्ट हमारा वायरल इन्फेक्शन, तो वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी आपके Tonsils हो सकते हैं जो कि आपके गले में दर्द कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो इसका जो मेन कॉज है जो कि एक बैक्टीरिया होता है, उसके कारण भी ये जो आपके Tonsils में इन्फेक्शन हो जाता है। तो जो उस बैक्टीरिया का नाम है वो हमारा स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया, जो कि Tonsils को कॉज कर सकता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। तो क्या ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए जिससे कि पेशेंट है वो जल्दी से रिकवर हो सके। तो जो सबसे पहले आती हैं वो आती है हमारी एंटीबायोटिक टैबलेट, जो कि काफ़ी अच्छा काम करती हैं। अगर जो इन्फेक्शन है बैक्टीरिया के कारण हुआ है तो उस कंडीशन में एंटीबायोटिक काफ़ी अच्छा काम करती है। तो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली एंटीबायोटिक है वो है आपकी मोनोसेफ के नाम से, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है, जिसके अंदर आपको सेफोडॉक्सिम जैसा साल्ट मिल जाता है, जो कि आपकी बैक्टीरिया की ग्रोथ को काफ़ी अच्छे से कवर कर लेता है, जो कि काफ़ी सारे डॉक्टर्स को प्रिस्क्राइब भी करते हैं। फिर आती है हमारी नेक्स्ट टैबलेट है। अगर आपको ये टैबलेट नहीं लेनी है तो उस कंडीशन में अगर आपको सीवियर कंडीशन है तो उस कंडीशन में आपको जो सेफ्टम टैबलेट ले सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी टैबलेट है, जिसके अंदर आपको Cefuroxime जैसा साल्ट मिल जाता है, जो कि आपके बैक्टीरिया की ग्रोथ को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लेता है। और अगर हम बात करें इसके डोज की, आपको किस तरह से यूज़ करना है, अगर आप मोनोसेफ टैबलेट ले रहे हैं तो उस कंडीशन में आप इसको दिन में दो बार सुबह शाम ईजिली ले सकते हैं। फिर आती है हमारी सेफ्टम टैबलेट, ये भी अलग अलग तरह की डोज में आती है, ये आपको ढाई सौ में भी मिल जाती है और पाँच सौ में भी मिल जाती है। अगर आप ढाई सौ एम जी की टैबलेट लेते हैं तो उस कंडीशन में आपको ये टैबलेट दिन में दो बार लेनी होती है। अगर आप पाँच सौ एम जी का डोज यूज़ कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आप इस टैबलेट को दिन में एक बार यूज़ कर सकते हैं। तो जब Tonsils होते हैं तो उस कंडीशन में पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा पेन होता है गले में, तो उस कंडीशन में पेशेंट को जो पेन किलर टैबलेट वो काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती हैं। तो जो टैबलेट है जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली टैबलेट, अगर आपको नॉर्मली थोड़ा बहुत पेन हो रहा है तो उस कंडीशन में आप Diclofenac टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। ये आपको टैबलेट दिन में दो बार लेनी होती है। और अगर आप इस टैबलेट को ना लेके अगर आपके काफ़ी ज़्यादा पेन हो रहा है तो उस कंडीशन में आप Zerodol SP टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं और ये आपकी स्वेलिंग में भी काम करेगी, आपके पेन में भी काम करेगी और आपके फीवर में भी काफ़ी अच्छा काम करने वाली। तो ये टैबलेट है जो कि Zerodol SP के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो ये टैबलेट आप दिन में दो बार इजीली ले सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप इसकी हाफ डोज ले सकते हैं, आपको दिन में हाफ हाफ टैबलेट लेनी होती है। तो जो हमारे Tonsils हो जाते हैं तो उस कंडीशन में आपको वहाँ पे साफ़ सफाई की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है आपके गले की। तो उस कंडीशन में आपको कुछ ऐसे माउथ वॉश आते हैं जो कि आपको यूज़ करने होते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा फेमस माउथ वॉश है वो हमारा Hexadine माउथ वॉश, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और एक और आता है वो होता है हमारा Listerine. तो ये दोनों भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हैं, तो आपको इन दोनों में से एक ही यूज़ करना है और आपको इसका एक एक ढक्कन टेन एम एल पानी में डाल के आपको इनका जो गरारे करना आपको दिन में दो से तीन बार इजीली कर सकते हैं, जो कि आपकी बैक्टीरिया की ग्रोथ को काफ़ी अच्छे से कंट्रोल कर लेता है।
और जब हमारे Tonsils हो जाते हैं तो उस कंडीशन में वहाँ पर जख्म भी हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में एंटीबायोटिक तो साथ में काम करेंगे ही, और आपको साथ में कुछ ऐसे मल्टीविटामिन्स भी लेने होते हैं जो कि आपको जल्दी से रिकवरी दे सकें। तो उस कंडीशन में आप यहाँ पे जो टैबलेट आपको दिख रही हैं तो उस कंडीशन में आप लिमसी टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी टैबलेट, जो कि एक तरह की च्यूएबल टैबलेट है जिसको आप ईजिली चूस सकते हैं और आपको ईजिली कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और अगर आप इसको ना चाह के आप बीकासुल कैप्सूल भी ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको विटामिन B Complex के कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं और इसके अंदर आपको Zinc भी मिल जाता है, जो कि आपके जो जख्म होते हैं उनको भरने में काफ़ी अच्छा काम करता है। तो मैं आपको प्रिस्क्राइब करूंगा आप बीकासुल जेड कैप्सूल का यूज़ कर सकते हैं। और फिर किसी भी पेशेंट की अगर Tonsils फिर भी कंट्रोल नहीं हो रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको जो लास्ट ऑप्शन होता है डॉक्टर के पास वो होता है सर्जरी का। तो उस कंडीशन में सर्जरी की जाती है और आपके Tonsils को बाहर निकाल दिया जाता है, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा जो कंडीशन होती है, सीवियर कंडीशन होती है, तो उस कंडीशन में जो सर्जरी है वो की जाती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको जो वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे न्यू अपडेट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर लाऊँ ताकि आपको और नई जानकारी मिल सके।